नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube channel Tanu agro traders में। दोस्तों, अगर आपके घर के अंदर फर्नीचर के अंदर दीमक लग चुकी है और आपने तरह तरह के तरीके और जुगाड़ अपना लिए लेकिन कोई भी रिजल्ट आपको देखने के लिए नहीं मिला, तो आज इस वीडियो में मैं आपको एकदम सटीक और सही जानकारी देने वाला हूं कि आपको दीमक के लगते समय कौन सी दवाई का इस्तेमाल कितनी मात्रा में और कितनी बार करना चाहिए। दोस्तों, आज इस वीडियो में पूरे दो तरीके बताऊँगा। इन दोनों में से कोई भी एक तरीका अपनाकर आप दीमक को 100% दोस्तों ख़त्म कर सकते हैं और उसके बाद आपको कभी भी दीमक आपके घर में या फर्नीचर में दोबारा देखने के लिए नहीं मिलेगी, ये मेरा दावा है। दूसरा जो तरीका होने वाला है ये ऑर्गेनिक होने वाला है। आप दीमक को ऑर्गेनिक तरीके से भी कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर खेतीबाड़ी से जुड़ी, एग्रीकल्चर से जुड़ी और दोस्तों ऐसे ही कीटनाशकों से जुड़ी जो वीडियोज़ हैं वो आती रहती हैं। तो चलते हैं वीडियो में और जानते हैं इन दो खास तरीकों के बारे में। चलिए दोस्तों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जो दीमक है आपके घर में किन कारणों की वजह से लग जाती है। देखिए, अगर आपके घर में निरंतर सीलन बनी हुई रहती है तो आपके घर में दीमक का लगना तय है। तो आपके घर में अगर सीलन बनती है तो जल्दी से जल्दी उस सीलन को ठीक करवा लीजिए, अगर आपके घर में आप चाहते हैं कि दीमक ना लगे। दूसरा, अगर आपके घर के आसपास कोई बड़ा नदी नाला या तालाब है दोस्तों, तो उसकी वजह से भी आपके घर के अंदर या फर्नीचर के अंदर आपको दीमक दोस्तों ये लग जाती है, जो एक बहुत ही बड़ा खतरा पैदा कर देती है। और धीरे धीरे करके हमारी लकड़ी की बात कर लें, चाहे हमारी दीवारों की बात कर लें, ये सबको खोखला कर देती है। तीसरा वजह ये हो सकती है कि अगर आपका घर जो है किसी ऐसी मिट्टी के ऊपर बना हुआ है, भूड़ की मिट्टी जिसको बोलते हैं, या दोस्तों ऐसी रेतीली मिट्टी है जहाँ पर कभी पुराने टाइम में कोई तालाब हुआ करता था या कोई नदी या नाला हुआ करता था और उसके बाद में आपका उस जगह पर घर बन गया, तो भी आपके घर के अंदर दोस्तों ये दीमक लग जाती है। देखिए, अब ये तो हो गए कुछ कारण। अगर हम बात करें कि इनको कंट्रोल कैसे किया जाए, तो इसकी जो दवाई आती है आपको बड़ी आसानी से मार्केट में मिल जाती है। आप दुकान पर जाएंगे, किसी केमिकल शॉप पर जाएंगे, वहाँ से आप दीमक की दवाई बड़ी आसानी से ला सकते हैं। लेकिन ये जो सही दवाई होती है दोस्तों, इसकी पहचान क्या होती है और उसका जो सही तरीका है इस्तेमाल करने का, ये सबसे बड़ी बात होती है। देखिए, इसका जो नाम होता है दवाई का वो होता है क्लोरोपायरीफोस 20% EC formulation. देखिए, 20% जो आता है और इसी दवाई का दोस्तों ये जो टेक्निकल है, यही टेक्निकल 50% में भी आपको मार्केट में मिलता है। अगर आप 20% वाला मार्केट से लेकर आते हैं तो ये जो आपकी जो दीमक है वो कंट्रोल तो हो जाती है, लेकिन ये पूरी तरीके से ये जो परसेंटेज है ये कंट्रोल नहीं कर पाती है। तो इसीलिए आपको जो मार्केट से दवाई लेकर आनी है वो लानी है क्लोरोपायरीफोस 50% वाली। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो 50% वाली दवाई आती है आपको यही दोस्तों इस्तेमाल करनी है दीमक को ख़त्म करने के लिए। बात करते हैं इसके इस्तेमाल करने के तरीके के बारे में। तो इसकी अगर मैं मात्रा की बात करूं तो इसको लगभग आप 10 एम एल प्रति लीटर स्प्रे आप कर सकते हैं पानी में मिलाकर इसका। लेकिन स्प्रे करना कैसे है दोस्तों, सबसे पहले अगर आपकी जहां भी दीमक लगी हुई है उस जगह की अच्छे से सफाई कर लीजिए। अगर दीमक के निशान बने हुए हैं, जैसे वो धारियाँ या लकचीर जो होती हैं हमारी बन जाती हैं, इनको अच्छे से साफ़ कर लीजिए। और उसके बाद में जो आपको कहीं कहीं पर दोस्तों छोटे छोटे आपको दीमक के छेद देखने के लिए मिल जाएंगे, उन छेदों के अंदर भी दोस्तों इस दवाई को, प्योर दवाई आपको लेनी है, इंजेक्शन से आप भरिए और इन छेदों के अंदर भी दोस्तों अच्छे से दोस्तों फिल कर दीजिए। इससे जो होगा आपकी दीमक के जो अंडे वगैरह होंगे ना अंदर जाकर, या जो भी दीमक ज़्यादा से ज़्यादा अंदर घुसी हुई होगी वहाँ तक भी आपके ये जो है दवाई असर पहुँच जाती है और इसके बहुत ही अच्छे दोस्तों रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। उसके बाद में जो आपने मिक्सचर, जो आपने मिश्रण तैयार किया है, पाँच दस एम एल प्रति लीटर पानी मिलाकर आपको उसका स्प्रे कर देना है अच्छे से। उसके बाद में आपको क्या करना है, इसी स्प्रे को दोस्तों लगभग चार से पाँच दिन बाद उसी सेम जगह पर आपको फिर से करना है। अगर आप एक बार स्प्रे करते हैं इस दवाई का तो आपको इतने अच्छे रिजल्ट देखने के लिए नहीं मिलेंगे, क्योंकि ऐसा होता है जो हमारी अडल्ट जो दीमक है वो तो ख़त्म हो जाती है, लेकिन जो उसके अंदर अंडे होते हैं दोस्तों वो कभी ख़त्म नहीं होते। इसके लिए अंडों के लिए आपको दोबारा स्प्रे करना ही पड़ता है। तो आपको इस दवाई के लगभग तीन स्प्रे करने पड़ते हैं। तो तीन स्प्रे करने के बाद में ही अगर आपको अच्छे रिजल्ट लेने हैं, आपको जड़ से ख़त्म करनी है, तो इस दवाई के तीन स्प्रे आप उस जगह पर ज़रूर कीजिए, क्योंकि पहली बार में तो आपकी अडल्ट जो दीमक होती है वो ख़त्म हो जाती है, दूसरी बार में जो अंडे दोस्तों निकलते हैं, अंडों में से जो बच्चे निकलते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, और तीसरी बार में जो थोड़े बहुत अंडे रह जाते हैं या थोड़ी बहुत ऐसी दीमक रह जाती हैं जो जो अंदर घुस के बैठी हुई होती हैं और तो दोस्तों वो भी धीरे धीरे करके बाहर आ जाती हैं, तो तीसरी बार में वो आपकी ख़त्म हो जाती हैं। बस यही एक तरीका है जिससे आप अपनी जो दीमक है उसको जड़ से ख़त्म कर सकते हैं। ये तरीका हो गया केमिकल तरीका। अब बात करते हैं जो हमारा ऑर्गेनिक तरीका है उसके बारे में। देखिए ऑर्गेनिक भी है वो, उसमें केमिकल भी है। कहने का तात्पर्य है आप उसमें किसी केमिकल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, आपको केवल और केवल डीजल का इस्तेमाल करना है। जो आपका जो डीजल आता है पेट्रोल डीजल, आप डीजल का इस्तेमाल करना है। आपको आधा लीटर डीजल लेना है और उस डीजल के अंदर दोस्तों जो नीम ऑयल आता है मार्केट से आप वो ला सकते हैं, वरना नीम के जो पत्ते होते हैं दोस्तों उनको लाकर आप अच्छे से उबाल लीजिए। उबालने के बाद में जब उसका रस दोस्तों एक लीटर पानी के अंदर आप उसको उबालिए और जब वो एक लीटर पानी लगभग आधा लीटर रह जाए या ढाई सौ एम एल रह जाए, उसके बाद में उस आधा लीटर डीजल के साथ में मिलाकर उसी जगह पर सेम तरीके से आपको स्प्रे करना है। जितनी भी आपकी दीमक की गंदगी है उसको साफ़ करना है और जितने भी आपको छेद दिख रहे हैं दीमक के उसमें भी इंजेक्ट कर देना है इंजेक्शन से। और दोस्तों इसका भी स्प्रे आपको लगभग हफ्ते में दो से तीन बार तो ज़रूर करना है, तभी आपको अच्छे रिजल्ट आपको देखने के लिए मिलेंगे। ये दो तरीके थे दीमक को कंट्रोल करने के। अगर वीडियो की जानकारी सही और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाइएगा और मेरे इस सपोर्ट को थोड़ा सपोर्ट करते हुए दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसी जानकारी के साथ किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।